हलो दोस्तों आसा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे हैं लास्ट वीडियो में मैंने दिखाया था कैसे सेंडर में बेबी प्लैन को बिठाते हैं आप मेरा 10 डेस हो गिया है आज मैं स्टेटस सेयर करूंगा यह क्या स्टेटस है अभी तक मैंने क्या क्या सिर्फ पानी दि में जाके देख सकते हैं तो आप लोगों दिखाता हूँ जो यह जो स्प्राउटिंग जो है अभी चालू हो गया दस दिन से पंदा दिन के बीच में पत्ता आना जो है वह चालू हो जाता देखिए सभी प्लैन्ट में थोड़ा-थोड़ा इस देखना सुझे हो गया इस ब दालने का तरीका जो है स्प्रेयर से आप पानी डाल दीजिए और उपर में अगर शूक जाता है जैसे अभी शूकना सुरू हुआ है मीडिया इसके बाद मैं थोड़ा स्प्रेय कर दूंगा फिर चलेगा इसमें ज्यादा मत पानी डाली है क्योंकि बेबी पैंट में ज्या चीज़ बताता हूं आप लोगों का अगर रोज प्लैन ठीक धंग से नहीं हो पा रहा है तब जाके आप लोग अपना पानी का पी एच और टीडीए दोनों चेक कीजिए मैंने यहां जो पानी का टीडीएस आता है वो है 200 ppm और आप लोग चेक कीजिए यह आप लोगों का वहां पर पानी टीडीएस क्या है आपका अगर टीडीएस दे टू फिप्टी तक ही रहता है तब भी जाके आप लोग रोज ग्रो कर सकते हैं उससे ज्यादा अगर होगा तो रोज प्लैन इतना अच्छा रिस्पॉंस नहीं करेगा क्यूंकि उसमें जब खाना आप लोग म जो अगर आपका वहां पर पार रोज प्लैन अच्छा से ग्रो नहीं हो पार तब जाके चेक कीजिए अधर्वाइस जो अगर रिस्पॉंस कर रहा है ग्रो हो रहा है तब जाके आप चेक ना करने से होगा जे मेरे यहां मैं कभी आज तक टीडीएस चेक नहीं किया हूं ले इसने मेजर करके मुझे बताया है तो ऐसे मेरे जुरूत नहीं पड़ा क्यूंकि मेरे यहां पर अच्छा ही ग्रो होता है रिस्पॉंस करता है प्लैन तो इसी के लिए मैं यह चीज बता रहा हूं तो अभी क्या है थोड़ा पानी ज्यादा नहीं देद डालना है और कुछ कुछ लोग होता है जो ऐसा सोचता है प्लैन बीठाने के बाद जो बहुत बड़ा हो जाएगा तो ऐसा नहीं होता दोस्तों उसमें बड़ा होने में मतलब stolet टाइम लगता है वह भी डीपेंड करता है आपका फ़ाइटी के ऊपर जो अगल आपका पास ऐसा बैरेटी है ज तो आप लोगों को variety उसी type का select करना चाहिए जो ज्यादा growth देता है अगर आपको competition या ज्यादा flowering चाहिए तो तो मैं यह जो ID selection किया हूँ यह सारा exhibition variety का है आज मैं rooted paint के लिए hydrogen production दलूँगा एक ml एक लीटर पानी में और उसका बात है humic acid folic acid यह potassium ethinome इसमें है यह मैं आज ही use करूँगा यह देखिए root के लिए है इसमें root बहुत अच्छा आता है अच्छा result मिला है मुझे इसलिए मैं इसको use करता हूँ लेकिन यह कोई महेंगा नहीं है बहुत सस्ता ही आता है तो यह humic acid है folic acid hba growth भी अच्छा होगा तो इसको भी 1 ml मिलाएंगे और उसका बात मैं डालूँगा seaweed extract यह देखिए सागोरी का यह seaweed extract एक ml डालूँगा और लास में मैं डालूँगा इसको आप एक ग्राम एक लिटर पानी में मिलाके इसको रूट टीट्मिन का वीडियो अल्रेदी मेरे चैनल पर है तो इसको जाके अब लग चेक आउट कर सकते हैं वैसे मैं आज डालने बाला था तो इसलिए मैं आज वीडियो में आप लोगों को प्रोड़क्त सारा मैं आऊज कर दूसरा कोई चते हैं कि भी लाउ चाहरा थोगी दालने जाय तो मेरा लोकल में जो मिलता झाल नीज एक लिए उसी से ही अवाद लगाना चाले कर देते हैं मैं उस थेरी पे विस्वास नहीं करता मैं करूंगा खाना चाले जैसे यह इसमें मैं खाना चाले कर सकता हो देखिए जो फॉली जे थोड़ा ग्रीनी चोने लग लगेगा तब जाके मैं इसको खाना जालना करूँगा क्योंकि तब चाहिए खाना ये उतका काम आएगा अधर्वाइस हो जाएगा तो मैं अभी नहीं शुरू करूँगा अभी थोड़ा टाइम है पात सारा लेश चप ऐसे निकल आएगा क्योंकि एक को अलगता ट्रीटमेंट करने का टाइम बहुत लगता है इसलिए जिसका पास टाइम है तो उसी को खाना अभी चालू कर सकते हैं जो भी रूट ट्रीटमेंट है उसका साथ एक ग्रम बाराएकसट मिलाने से इसका रूट वह खाना डाल सकते हैं ऐसा स्टेज अगर हो आगए तब जाके जोड़ चीज रूटीटमेंट पर डालते हैं आप ल जाना निकलना शुरू हो जाएगा और पंजा दिन तक मैच्छूर हो कर यह दिखना शुरू हो जाएगा जा दस से पंजा बीच दिन तक यह मोटा मुटी निकल जाता है तो इसलिए मैं आपडेट दे दिया हूं आप लोग किसी भी नसरी से पर्चेस कर सकते हैं ऐसा कुछ न बहुत सब्सक्राइब नासरी है बहुत बड़ा बड़ा नासरी है वह आप से भी पर्चेस कर सकते हैं तो यह तो था मेरा अपडेट छोट बेबी डोस प्लान के लिए तो आपको अगर यह वीडियो इंफर्मेशन अच्छा लगा है वीडियो अच्छा लगा है प्लीज